Hello class tenth C B S E board के स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? बच्चे बहुत अच्छे होंगे और बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए तैयारी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। जैसा कि आपको पता है कि बोर्ड एग्जामिनेशन का बहुत कम ही दिन बचा हुआ है, तो हम बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ला रहे हैं साइंस में, ठीक है, हर एक चैप्टर्स का। तो मेरे एक स्टूडेंट मंजू मिश्रा ने भर भर के कमेंट किया कि सर इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आइए और उसके साथ साथ सर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी डिस्कस करवाइए, क्योंकि सर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का जो सोल्यूशन होता है वो मेरे को नहीं मिल रहा। तो मंजू जी टेंशन लेने की बात नहीं है, तो हम आप लोगों के लिए ही खड़े रहते हैं चौबीसों घंटा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग इलेक्ट्रिसिटी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखने वाले हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखने वाले हैं। वैसा क्वेश्चन इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में जो सीबीएसई पूछ चुकी है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहां पर आपको क्वेश्चन, ये तो मेरे पास डिजिटल बोर्ड है नहीं, यहां पर क्वेश्चंस आएगा और यहां पे मैं सोल्यूशन करवाऊंगा। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, मैं यहां पर पढ़ लेता हूं क्या है पहला क्वेश्चन। देखिए, a current of ten ampere flows through a conductor for two minutes and इसमें कह रहा है क्वेश्चन, पूछ रहा है आप लोगों से कि calculate the amount of charge passed through any area of cross section of the conductor. पहला इसमें क्वेश्चन कर रहा है। दूसरा क्वेश्चन कर रहा है if the charge of an electron is one point six into ten to the power minus nineteen coulomb then calculate the total number of electrons, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन है board exam term one two thousand thirteen में ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। Term one two thousand thirteen में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। कह रहा है कि हम लोग का जो करंट है, करंट की वैल्यू कितनी दे रखी है। देखो भाई यहां से मैं स्टार्ट करता हूं। करंट की वैल्यू आप लोगों को दे रखी है टेन एम्पियर, मैं यहां पे देख लेता हूं। उसके साथ साथ जो हमारा का एक कंडक्टर है जिसमें टेन एम्पियर करंट फ्लो हो रही थी, एक कंडक्टर था, ये देखो भाई, ये एक कंडक्टर होगा, कंडक्टर यानी एक वायर होगा, इसमें से टेन एम्पियर की करंट फ्लो हो रही है, ठीक है। और कितने देर के लिए हो रही है, और इसमें यानी ये जो टेन एम्पियर की करंट फ्लो हो रही है इस कंडक्टर में, वो कितने देर के लिए हो रही है, टू मिनट के लिए। तो टाइम हम लोगों का टू मिनट दे रखा है, वेरी गुड, ओके। तो इसमें हम लोगों को कैलकुलेट करने के लिए कह रहा है कि calculate the amount of charge passed through any area of cross section, यानी ये सारी वैल्यूज दे रखी है और आपको बोल रहा है कि कितना अमाउंट में चार्ज यहाँ पे फ्लो कर रहा है। तो चलिए इस एरिया में, यानी ये जो कंडक्टर है इस एरिया में अगर टेन एम्पियर की इलेक्ट्रिक करंट है, टाइम हम लोगों का दो मिनट है, दो मिनट तक वो टेन एम्पियर फ्लो करता है, तो चार्ज कितना फ्लो करेगा भाई, तो चार्ज निकालना है आपको। According to the Definition of electric current, electric current के डेफिनेशन से हम लोग एक बात जानते हैं, I is equal to Q बटे T, है ना। और I की वैल्यू कितनी दे रखी है, टेन एम्पियर, तो मैंने टेन एम्पियर डाल दिया। Q ही तो हम लोग को कह रहा है निकालने के लिए, Q लिख दिया। और टाइम दो मिनट दे रखा है, लेकिन ये दो मिनट को हम लोगों को सेकंड में चेंज करना पड़ेगा। तो हम लोग जानते हैं एक मिनट में कितना सेकंड होता है भाई, सिक्सटी सेकंड होता है। तो टू मिनट में कितना होगा भाई, टू इंटू सिक्सटी सेकेंड, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, वन हंड्रेड ट्वेंटी सेकेंड हो जाएगा। तो यहाँ पर वन हंड्रेड ट्वेंटी सेकेंड लिख दो भाई। Q is equal to क्या हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, वन ट्वेंटी इंटू टेन, तो हम लोग का Q की जो वैल्यू आएगी वो बारह सौ कूलम आ जाएगा यहाँ पर। यानी अगर टेन एम्पियर की करंट किसी कंडक्टर में बह रही है दो मिनट के लिए, तो उसमें से जो चार्ज फ्लो होगा वो ट्वेल्व हंड्रेड कूलम होगा। ठीक है, ये तो हम लोगों का पहला सवाल था। और इसी में कह रहा है दूसरा सवाल, ठीक है, इसी में कह रहा है दूसरा सवाल, if the charge of an electron, यानी अगर इलेक्ट्रॉन का चार्ज, ये हम लोगों का पहला सेक्शन खत्म हो गया, पहला सवाल खत्म, दूसरा सवाल हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। इसमें क्वेश्चन आप लोगों से कह रहा है कि अगर इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज है, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन अगर कह रहा है, हम लोग जानते हैं चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन क्या होता है, वो होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. ठीक है, एक्चुअल में माइनस में होता है, लेकिन जब भी हम इसको मैथमेटिक्स में यूज कर रहे होते हैं तो ये माइनस का साइन हम लोग नहीं देते हैं। ठीक है, ओके, हाँ, उसके बाद कह रहा है कि if the charge of an electron is one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, then calculate the total number of electrons flowing. यानी अगर इलेक्ट्रॉन पर चार्ज इतना है तो भाई कितना अमाउंट में हम लोगों का यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स क्या होने वाला है, फ्लो होगा। तो भाई अगर चार्ज इतना है, है ना, चार्ज की वैल्यू इतनी है, इलेक्ट्रॉन पे चार्ज इतना है, तो आपको बताना है कि कितना मतलब इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होगा। क्योंकि एक बात जानना चाहिए आप लोगों को, हम लोग प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज जब तक जब हम लोग पढ़ रहे होंगे तब एक चीज मैंने आपको पढ़ाई होगी, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, और जिसमें मैंने आपको एक फार्मूला बताया होगा Q is equal to plus minus N E, जहां पर Q होता है चार्ज, N होता है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो अभी निकालने के लिए बोल रहा है, और E होता है इलेक्ट्रॉन पे चार्ज। देखो भाई इलेक्ट्रॉन पे चार्ज तो दे रखा है, है ना, N हम लोग को कह रहा है फाइंड करने के लिए कि भाई कितना इलेक्ट्रॉन है वही नहीं पता है, और चार्ज देखो यहां पर कितना दे रखा है, ट्वेल्व हंड्रेड कूलम हमने निकाल रखा है। तो इस फार्मूला पे बैठाइए भाई, तो Q के जगह पे हम ट्वेल्व हंड्रेड कूलम लिखेंगे, twelve hundred coulomb is equal to, देखो ये प्लस माइनस क्या होता है, इंटीजर्स के लिए ही होता है, क्योंकि इंटीजर्स प्लस माइनस हो सकते हैं ना, तो छोड़ो आपको कंफ्यूज नहीं करूंगा, ट्वेल्थ में आप अच्छे से पढ़ोगे इसके बारे में। तो N हमको लोग को कह रहा है निकालने के लिए, और इलेक्ट्रॉन पे चार्ज, E का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है, ये देखो अभी होता तो अगर आपसे पूछेगा कि भाई इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है तो आप डायरेक्ट बोलोगे minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. लेकिन बच्चों अगर यही फार्मूला, यही जो वैल्यू है आप लोगों को अगर कोई मैथमेटिक्स में कहीं पर इसको यूज कर रहे हैं तो ये माइनस साइन आप लोगों को हटाना पड़ेगा, ठीक है। तो माइनस साइन हटा के हम यहाँ पर one point six into ten to the power minus nineteen coulomb लगाएंगे। अब ये एन हमको फाइंड करना है, तो एन अगर इधर आएगा तो क्या हो जाएगा भाई, एन इधर आएगा तो हम लोगों का हो जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड कूलम और divided by one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Coulomb से कूलम जाएगा तेल लेने के लिए, यानी we can say भुइया के खेत में चल जाएगा। और ये देखो माइनस नाइनटीन नीचे है, माइनस नाइनटीन नीचे है, अगर ऊपर जाएगा तो प्लस नाइनटीन हो जाएगा, हो जाएगा ना। तो मैं एक बात लिख सकता हूं, ट्वेल्व हंड्रेड इंटू ये वाला माइनस में नाइनटीन है, ऊपर जाएगा तो प्लस में नाइनटीन हो जाएगा, तो प्लस में nineteen and divided by one point six, ठीक है। एक और काम करते हैं, एक और अगर पॉइंट उड़ा देंगे तो ऊपर टेन जाएगा, डेफिनेटली जाएगा ना। तो यहां पर हम एक और यहां पर पावर बढ़ा सकते हैं, ट्वेंटी हो जाएगा डेफिनेटली। ओके बढ़िया है सर, बढ़िया है। और अगर आप इसको कट उट करोगे तो यहां पर वैल्यूज आपकी आएगी, मैं बता देता हूं, नीचे दिख रहा है, नीचे दिख रहा है, ओके। तो n is equal to हो जाएगा, देखो भाई इसको कट करते हैं हम लोग, कैलकुलेट करते हैं कितना वैल्यूज आ रहा है, एक मिनट। अब हम लोग को करना क्या है, twelve hundred divided by sixteen अगर करेंगे तो हम लोग का पचहत्तर आ रहा है, कितना आ रहा है, पचहत्तर। तो हम लोग का यही शायद आंसर होना चाहिए। चलिए ये तो समझ में आया। तो यहां पर हम लोग का हो जाएगा seventy five into ten to the power twenty. लेकिन बच्चों आप लोगों को पता होना चाहिए, क्या पता होना चाहिए कि हम लोग कभी भी ये सारे चीजों को लिख रहे होते हैं एक्सप्रेशन को, तो वो लिखना होता है n into ten to the power n के फॉर्म में, है ना। तो यहां पर तो दो डिजिट हो गया भाई, तो, तो प्रॉब्लम है। तो एक काम हम लोग कर सकते हैं, यहां पर देखो देखो यहां पर सेवेंटी फाइव को ऐसे लिख सकते हैं, seventy five point zero zero, है ना, ऐसा तो लिखा जा सकता है। तो इस पॉइंट को अगर हम यहां खींच के लेके आएंगे, यहां जो पॉइंट है इस पॉइंट को अगर यहां लाएंगे तो यहां पर हमारे लोगों का एक पावर क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो हम लोग क्या लिखेंगे, n is equal to seven point five into ten to the power twenty one, ये हम लोगों का आंसर हो जाएगा, ठीक है। यानी इतना अमाउंट इलेक्ट्रॉन जो है फ्लो करेगा। समझ में आया? ये क्वेश्चन इसी तरह से सॉल्व होगा। I think आपको समझ में आया होगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से। अगला क्वेश्चन आपको सॉल्व करवा रहा है। तो चलिए स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन तो आपने बहुत अच्छे से कर लिया होगा। यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन वहां पे दिख रहा होगा, देखिए पढ़िए क्या कह रहा है। A student plots V I graph for three samples. देखो बच्चों ये क्वेश्चन मैं लिख के दे सकता हूं, ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा, ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा, देख के जाना भाई। तो students plots V I graph for three samples of nichrome wire with resistance R one, R two and R three.
And choose from the following statements that holds true from this graph. नीचे एक आपको इमेज दिख रहा होगा, ये तो क्वेश्चन मैंने पढ़ दिया, उसके नीचे एक इमेज दिख रहा होगा, वो इमेज कुछ इस प्रकार से है। खैर आपको तो दिख रहा होगा, मैं एडिट करने के बाद डाल देता हूं, लेकिन मेरे को नहीं दिख रहा, तो मैं यहां पर एक इमेज बना लेता हूं, ठीक है। ये इमेज कुछ इस तरीके से है, एक यहां गया और एक यहां गया, ठीक है। यहां पे एक है और एक यहां पे है और एक यहां पे है, ठीक है। जिसमें ये आर थ्री है, ये आर वन है और ये हम लोगों का are to है। ये हम लोगों का इधर भी बोल रहा है यानी वोल्टेज होगा, पोटेंशियल डिफरेंस, और ऊपर में भाई हम लोगों का आई बोल रहा है, क्या होगा, आई। तो आप लोगों को बताना है भाई, ठीक है, आप लोगों को बताना है कि we I graph, ये देखो भाई, ये जो आपको ग्राफ दिख रहा है ना, ये कौन ग्राफ है, ये आईवी ग्राफ है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आईवी ग्राफ। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आईवी ग्राफ। अच्छा, नीचे एक ऑप्शन होना चाहिए था, मैंने ऑप्शन देना भूल गया, ठीक है। आ, मेरे को यहाँ पर ऑप्शन दिख नहीं रहा है, मैं इसको सेलेक्ट किया था लेकिन यहाँ पे आया नहीं। लेकिन जो भी ऑप्शन होगा, जो भी इसका अप्रोप्रिएट आंसर होना चाहिए, वो अप्रोप्रिएट आंसर मैं बता देता हूं। चार ऑप्शन देगा, उसमें बोल रहा है भाई आप लोगों से ना, ये तो ये जो ग्राफ यहां पर दिया गया है आपको इमेज में दिख रहा होगा, इस ग्राफ को आईवी ग्राफ कहते हैं, ठीक है। लेकिन आप लोगों से पूछ क्या रहा है कि we I graph बताइए, इसका we I graph बताने के लिए बोल रहा है। तो we I graph ठीक इसका उल्टा हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, डेफिनेटली हो जाएगा। तो उल्टा अगर हो जाएगा तो सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस किसका होगा, are to का होगा। उसके बाद रेजिस्टेंस किसका ज्यादा होगा, आर वन का होगा। उसके बाद रेजिस्टेंस किसका ज्यादा होगा, आर थ्री का होगा। इसको ना एक बार उल्टा कर दीजिए तो सारा खेल आपको पता हो जाएगा, क्योंकि ये तो आईवी ग्राफ है, ये तो आईवी ग्राफ है। तो we I graph में कह रहा है कि ये तो आईवी ग्राफ है, लेकिन we I graph में सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस कहां पे होगा, तो सबसे अगर आप we I graph को इधर लेके जाओगे तो आप देखोगे ये ऐसा बन जाएगा कुछ, मैं बता देता हूं यहां पे, है ना। अगर आप ये भी लोगे, ये आई लोगे, इसका ठीक उल्टा करोगे तो मैं बता देता हूं वन टू थ्री, ये दिखेगा कैसे, तो ये तो ये are to तो सबसे ऊपर चला जाएगा, उसके बाद आ जाएगा आर वन और सबसे लास्ट में आर थ्री. तो आप बताओ किसका एंगल सबसे ज्यादा है, यानी किसका स्लोप सबसे ज्यादा है, are to का स्लोप ज्यादा है, उसके बाद आर वन का स्लोप दिख रहा है, और सबसे कम स्लोप किसका दिख रहा है, आर थ्री का। यानी इसका अगर बात करोगे तो किसका थीटा एंगल सबसे ज्यादा है, थीटा एंगल सबसे ज्यादा are to का है, उसका उससे कम are one का है और उससे सबसे कम आर थ्री का है। तो इसीलिए हम लोग लिख सकते हैं we I graph में सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस जो होगा उसको अरेंज करना है। कैसे अरेंज करना है? सबसे ज्यादा are to का होगा, ठीक है, उसके बाद आर वन का होगा, उसके सबसे कम किसका होगा? आर थ्री का होगा। तो ये हम लोगों का आंसर हो जाएगा। और इस तरह का सवाल हंड्रेड परसेंट आता है, तो इसको आप नोट कर लें, ठीक है। चलिए जल्दी नोट कर लीजिए, ये क्वेश्चन हम लोगों का सॉल्व हो गया।